मानवता के सामने ऐसे अवसर बहुत कम आते हैं, जब समय का चक्र हमें अतीत को सुधार कर नए भविश के निर्मान का मोका देता है। आज सवभाग्य से हमारे सामने एक ऐसा ही क्षण है, दसकों पहले जयव विविदिता की सदियों पुरानी जो कड़ी तूट गई थी, विलुप्त हो गई थी, आज हमें उसे फिर से जोडने का मोका मिला है। आज भारत की धर्ती पर चीतान लौट आए है। और मैं ये भी कहूंगा, कि इन चीतों के साथ ही भारत की प्रकृती प्रेमी चेतना भी पूरी शक्ती से जाग्रध हो उठी है। मैं इस अईतियासिक अउसर पर सभी देशवाच्यों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। विशेश रुप से मैं हमारे मित्र देश, नावीबिया और वहां की सरकार का भी धन्यवाद करता हूं। जिनके सहयोग से दसकों बाद चीते भारत की धर्ती पर वापस लोटे हैं। मुझे विश्वास हैं, ये चीते न केवल प्रकृती के परती हमारी जिम्मेदारियों का बोद कराएंगे, भलकि हमारे मानविय मुल्यों और परमपराओं से भी अवगत कराएंगे। साथियों जब हम अपनी जड़ों से दूर होते हैं, तो बहुत कुछ खो बैठते हैं। इसलिए ही आज़ादी के इस अमरित काल में हमने अपनी विरासत पर गर्व और गुलामी की मानसिक्ता से मुक्ती जैसे पंच प्राणों के महत्व को दोहराया है। पिछली सद्यों में हमने वो समय भी देखा है जब प्रकृती के दोहन को शक्ती प्रदर्शन और आधुनिक ताका प्रतीक मान लिया गया था। 1947 में जब देश में केवल आखरी तीन चीते बचे थे तो उनका भी साल के जंगलों में निश्ठूरता वा गेर दिमेदारी से शिकार कर लिया गया। ये दुर्भाग्य रहा कि हमने 1952 में चीतों को देश से बिलुप्ततों गोशित कर दिया। लेकिन उनके पुनर्वास के लिए दसकों तक कोई सार्थक प्रयास नहीं हुआ। आज आज़ादी के अमरित काल में अब देश नई उर्जा के साथ चीतों के पुनर्वास के लिए जुड गया है। अमरित में तो वो सामर्त होता है जो मृत को भी पुनर्वित कर देता है। मुझे खुशी है कि आज़ादी के अमरित काल में करतव्य और विश्वास का ये अमरित हमारी विरासत को, हमारी धरोहरों को और अब चीतों को भी भारत की धरती पर पुनर्वित कर रहा है। इसके पीछे हमारी वर्षों की मेहनत है एक ऐसा कारिय राज ने इतरी दिर्ष्टि से जिसे कोई महत्म नहीं देता। उसके पीछे भी हमने भरपूर उर्जा लगाई। इसके पीछे एक विस्तरूत चीता एक्शन प्लान तयार किया गया। हमारे वैज्ञानिकों ने लंबी रिसर्च की साउथ आफ्रिकन और नामी बियाई एक्सपर्ट के साथ मिलकर काम किया। हमारी टीम्स वहां गई। वहां के एक्सपर्ट भी भारत आए। पूरे देश में चीतों के लिए सबसे उपयुक छेतर के लिए बैज्ञानिक सर्वे किये गए। और तब कुनों नेशनल पार्क को इफ्शुर्ख सुरुवात के लिए चुना गया। और आज हमारी वो महनत परणाप के रूप में हमारे सामने है। साथियों ये बात सही है कि जब प्रक्रूती और परियावरन का समरक्षन होता है तो हमारा भविश्य भी सुरक्षित होता है। विकास और सम्रुद्धी के रास्ते भी खुलते हैं। कुनो नेशनल पार्क में जब चीता फिर से दोड़ेंगे तो यहां का ग्रास्त लैंड इको सिस्टिम फिर से रिश्टोर होगा। बायो डाइवर्सिटी और बढ़ेगी। आने वाले दिनों में यहां इको टुरियम भी बढ़ेगा। यहां विकास की नई संभावनाय जन्म लेगी। रोजगार के अउसर बढ़ेंगे। लेकिन साथियों मैं आज आप से सभी देशवासियों से एक आगरह भी करना चाहता हूं। कुनो नेशनल पार्क में छोड़े गए चीतों को देखने के लिए देशवासियों को कुछ महिने का धैरियत दिखाना होगा। इंतजार करना होगा। सहयोग करना होगा। आज ये चीते महमान बन कर आए हैं। इक शेत्र से अंजान है। कुनो नेशनल पार्क को ये चीते अपना घर बना पाए। इसके लिए हमें इन चीतों को भी कुछ महिने का समय देना होगा। अंतरराष्ट्रिय गाइडलाइन्स पर चलते हुए भारत इन चीतों को बसाने की पुरी कोशिश कर रहा है। हमें अपने प्रयासों को दीफन नहीं होने देना है। साथियों, दुनिया आज जब प्रकृती और परियावरण की और देखती हैं। तो सस्ट्रेनेबल डेवलप्मेंट की बाद करती हैं। लेकिन प्रकृती और परियावरण, पशू और पक्षी, भारत के लिए एकेवल सस्ट्रेनेबिलिटी और सिकुरिटी के विशय ही सिर्फ है ऐसा नहीं है। हमारे लिए ये हमारी सेंसिबिलिटी और स्पिरुच्यालिटी का भी आधार है। हम वो लोग हैं जिनका सांस्कृतिक अस्तिक्वा सर्वम खल्विदम ब्रह्म इस मंत्र पर टिका हुआ है। हर्थात संसार में पशू, पक्षी, पैड, पौदे, जर, चेतन जो कुछ भी है वो इस्वर का ही स्वरूप है। हमारा अपना ही विस्तार है। हम वो लोग हैं जो कहते हैं परम परोप कारार्थम योजिवती सहाजिवती। हर्थात खुद के फाइदे को ध्यान में रख करके जीना वास्त्विक जीवन नहीं है। वास्त्विक जीवन वो जीता है जो परोप कार के लिए जीता है। इसलिए हम जब खुद बोजन करते हैं उसके पहले पशूपक्षों के लिए अन्न निकालते हैं। हमारे आस्पात रहने वाले छोटे से छोटे जीव की भी चिंता करना हमें सिखाया जाता है। बच्पन से सिखाया जाता है। हमारे संसकार ऐसे हैं कि कहीं अकारण किसी जीव का जीवन चला जाए तो हम अपराद बोच से भर जाते हैं। फिर किसी पूरी जीव जाती का अस्तित्व ही अगर हमारी वजह से मिढ जाए ये हमें कैसे स्विकार हो सकता है। आप सूचिए हमारे हां कितने ही बच्चों को ये पता तक नहीं होता है कि जिस चीता के बारे में सुनकर वो बड़े हो रहे हैं। वो उनके देश में से पिछली सताब्दी में ही लुपत हो चुके हैं। आज आफरिका के कुछ देशों में और इरान में चीता पाए जाते हैं। लेकिन भारत का नाम उस लिस्ट से बहुत पहले हटा दिया गया था। आने वाले वर्षों में बच्चों को इस विडमना से नहीं गुजरना पड़ेगा। मुझे विश्वास है वो चीता को अपने ही देश में कुनो नेशनल पार्क में दोड़ता देख पाएंगे। चीता के जरिये आज हमारे जंगल और जीवन उसका एक बड़ा सुन्य भर रहा है। साथियों आज 21 सदी का भारत पूरी दुनिया को संदेश दे रहा है। कि एकोनामी और एकोलोजी कोई विरोधावासिक शेत्र नहीं है। पर्यावरन की रक्षा के साथ ही देश की प्रगति भी हो सकती है। ये भारत ने दुनिया को करके दिखाया है। आज एक और हम विश्व की तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्ता में शामील है। तो साथ ही देश के वनक्षेत्रों का विस्तार भी तेजी से हो रहा है। साथियों, 2014 में हमारी सरकार मनने के बाद से देश में करीब करीब डाइसो नए समुरक्षित छेत्र जोडे गए है। हमारे हाँ एशियाई शेरों की संख्या में भी बड़ा इजाबा हुआ है। आज गुजरात देश में एशियाई शेरों का बड़ा ख्षेत्र बनकर उभरा है। इसके पीछे दसकों की महनत, रिसर्ट बेज, पालिसीज और जन भागीदारी की बड़ी भूमी का है। मुझे याद है हमने गुजरात में एक संकल पर लिया था। हम जंगली जीवों के लिए सम्मान बढ़ाएंगे और संगर्स गटाएंगे। आज उस सोच का प्रभाव परणाम के रुप में हमारे सामने है। देश में भी टाइगर्स की संख्या को दोगुना करने का जो लक्ष तैक किया गया था। हमने उसे समय से पहले हासिल किया है। असम में एक समय एक सिंग वाले गेंडों का अस्तित्व खत्र में पढ़ने लगा था। लेकिन आज उनकी भी संख्या में वृद्धी हुई है। हाथियों की संख्या भी पिछले वर्षों में बढ़कर 30,000 से जादा होच गई है। भाई और भेनों देश में प्रकूती और परियावरण के द्रश्टिकौन से जो एक और बड़ा काम हुआ है। वो है वेटलेंड का वेटलेंड का विस्तार। भारत ही नहीं पूरी दुनिया में करोडों लोगों का जीवन और उनकी जरुरतें वेटलेंड एकलोजी पर निरभर करती है। आज देश में 75 वेटलेंड को रामसर साइट्स के रूप में गोशित किया गया है। जिन में 26 साइट्स पिछले 4 वर्षों में ही जोड़ी गई है। देश के इन प्रयासों का प्रभाव आने वाली सदियों तक दिखेगा और प्रगती के नए पत्प्रसस्त करेगा। साथियों, आज हमें वैश्विक समस्याओं को, समाधानों को और यहां तक की अपने जीवन को भी होलिस्टिक वे में देखने की ज़रूरत है। इसलिए आज भारत ने विश्व के ये LIFE, LIFE यानि Lifestyle for the Environment जैसा जीवन मंत्र दिया है। आज International Solar Alliance जैसे प्रयासों के द्वारा भारत दुनिया को एक मंच दे रहा है, एक द्रश्टी दे रहा है। इन प्रयासों की सफलता दुनिया की दिशा और भविश्यत्ताय करेगी। इसलिए आज समय है कि हम Global चुनोतियों को दुनिया की नहीं अपनी व्यक्तिगत चुनोति भी माने। हमारे जीवन में एक छोटा सा बडला, पूरी पृत्वी के भविश्य के लिए एक आधार बन सकता है। मुझे विश्वास है, भारत के प्रयास और परंपरा है। इस दिशा में पूरी मानवता का पत्प्रदर्शन करेगी, बहतर विश्व के सपने को ताकत देगी। इसी विश्वास के साथ आप सभी को इस मुल्यवान समय पर, एतियासिक समय पर बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं, बहुत-बहुत बधाई देता हूं। इनका पर चानल को सब्सक्राइब करें।